नमस्ते प्यारे बच्चों, आप सभी का फिर से एक बार Creative Mind Global School में मैं स्वागत करती हूँ. मैं विजेता चोरसीया, आज आपको एक वचन और बहुवचन समझाने जा रही हूँ. वचन, वचन के दो प्रकार होते हैं, एक एक वचन और दुसरा बहुवचन. एक वचन, जी शब्द से एक वस्तु या व्यक्ति का पता चलता है, उसे एक वचन कहा जाता है. बहुवचन, जी शब्द से एक से अधिक वस्तु या व्यक्ति का पता चलता है, उसे बहुवचन कहा जाता है. तो मैं आज कुछ उधारणों द्वारा आपको समझाने जा रही हूँ एक, लड़का, लड़के का बहुवचन होता है लड़के, लड़की, लड़किया, आख, आख का बहुवचन होता है आखे, कववा, बहुत सारे कववे, कुत्ता, कुत्ते, कपड़ा, बहुत सारे कपडे, किताब, किताबे, केला, केले, ओके धन्यवाद बच्चो